हेलो एवरीवन, इंडिया के Forex को लेके, that is foreign exchange reserve, उसको लेके पिछले कई महीनों से बैक टू बैक बहुत अच्छी न्यूज़ हमारे पास आ रही है। और इस बार इंडिया का जो Forex है वो एक नई रिकॉर्ड ऊंचाई पे पहुंच गया है, that is 642 billion dollars. क्या रीज़न है बैक टू बैक इंक्रीज हो रहा है, और स्पेशली इस लेक्चर में हम ये डिस्कस करेंगे कि जो आईएमएफ है उसकी तरफ से लास्ट टाइम जो एसडीआर ट्रांसफ़र किया गया था वहाँ पे इंडिया को बहुत हेल्प मिली थी। लगभग 18 बिलियन डॉलर का ये ट्रांसफ़र था, तो उसने भी इंडिया का जो Forex है उसको इंक्रीज़ करने में हेल्प किया था। पूरे इशू को डिटेल में डिस्कस करते हैं। और Forex जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडिकेटर होता है किसी भी इकोनॉमी की जो ओवरऑल हेल्थ है उसको ये रिफ्लेक्ट करता है। और रिसेंटली आपने नोटिस किया होगा कि श्रीलंका के अंदर अभी Forex क्राइसिस चल रहा है, फॉरेन एक्सचेंज को लेके जो क्राइसिस देखने को मिल रहा है उसकी वजह से उनकी जो असेंशियल रिक्वायरमेंट है, असेंशियल मेडिसिन, फूड हो गया, उनको भी वो इंपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं। सो बेसिकली जो आपका Forex है इस कॉन्टेक्स्ट में इंपॉर्टेंट होता है। अभी हम बात करें तो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में जो इंक्रीज़ देखने को मिला है ये लगभग एट बिलियन डॉलर का है रिसेंटली। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंक्रीज़ ये आपका जो फॉरेन करेंसी असेट है उसमें देखा गया है। ये एट बिलियन डॉलर का जो इंक्रीज़ है फॉरेन करेंसी असेट में, जो कि मैक्सिमम ये देखा गया है। पूरे इशू को डिटेल में डिस्कस करते हैं। आगे बढ़ने से पहले this is a brief introduction about me. PDF of the session will be available on this Telegram group. देखिए यहाँ पे ये जो इंक्रीज़ हमें देखने को मिल रहा है uh, इसके अंदर uh, जो इससे प्रीवियस वाला जो डेटा था वहाँ पे हमें आईएमएफ की तरफ से तरफ से असेट एलोकेशन हुआ था। आईएमएफ की तरफ से लगभग 18 बिलियन डॉलर के एसडीआर हमें ट्रांसफ़र किए गए थे, स्पेशल ड्राइंग राइट जिसे कहा जाता है, एक तरह की आर्टिफिशियल करेंसी है आईएमएफ की। ये इतना पैसा हमें ट्रांसफ़र किया गया था और जो लास्ट हमारे पास Forex का डेटा था उसमें ये रिफ्लेक्ट भी हुआ था और टोटल हमें लगभग 16 बिलियन डॉलर का इंक्रीज़ देखने को मिला था। अभी जो आपका इंक्रीज़ हुआ है यहाँ पे जो फॉरेन करेंसी असेट है उनके अंदर ये जो आठ बिलियन डॉलर का इंक्रीज़ है उसकी वजह से इंक्रीज़ देखने को मिला है। पूरे इशू को समझते हैं, यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व हैं उन्हें भी एक बार देख लेते हैं, क्योंकि UPSC या जो भी आपके एग्जाम्स हैं सब में इंपॉर्टेंट रहता है। Even last year ias prelims में भी इससे क्वेश्चन था, या कोई भी एग्जाम है इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत ही कॉमन रहते हैं। जो फॉरेन करेंसीज होती हैं, टोटल जो फॉरेन करेंसीज हैं, जो uh, आपका जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है या Forex जिसे कहते हैं, उसका सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। इवन इंडिया के केस में भी देखोगे Forex के अंदर 90% जो कॉन्ट्रीब्यूशन है लगभग वो फॉरेन करेंसीज का है। और जितना भी आपके Forex में पैसा होता है, जैसे इंडिया का ये 642 बिलियन है, तो ये बता रहा है कि जो कोई भी कंट्री है वो इतना जो है शॉक, एक्सटर्नल शॉक एब्जॉर्ब कर सकता है, इतनी उसकी कैपेसिटी है कि वो इतना जो है बाहर से कुछ भी परचेज कर सकता है। जैसे श्रीलंका के केस में ये तीन बिलियन डॉलर से भी कम आ गया था, अराउंड 2.8 बिलियन डॉलर हमने देखा था, जिसकी वजह से उनको जो असेंशियल दवाइयाँ हैं, खाने के आइटम्स हैं, वो भी वो नहीं खरीद पा रहे हैं। तो उस कॉन्टेक्स्ट में इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होता है। Forex के जो कंपोनेंट है, जिसमें मैंने आपको बताया फॉरेन करेंसी वाला कंपोनेंट है, इसका सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि नाइन्टी परसेंट के आसपास इंडिया के केस में इसका कॉन्ट्रीब्यूशन है। और फॉरेन करेंसी में आपका डॉलर भी है। डॉलर के अलावा जो नॉन यूएस यूनिट है, मतलब यूरो हो गया आपके, पाउंड है, येन है, ये जो करेंसीज हैं, तो इन करेंसीज के अंदर कोई भी एप्रिसिएशन या डेप्रिसिएशन होगा इनकी जो मार्केट वैल्यू के हिसाब से, वो भी यहाँ पे रिफ्लेक्ट होगा। ठीक है, तो एक तो ये कंपोनेंट हो गया। सेकंड कंपोनेंट है गोल्ड का, जो लगभग सिक्स परसेंट के आसपास है, तो गोल्ड भी इंक्रीज हुआ है। और ये जो थर्ड और फोर्थ कंपोनेंट है जिसे हम एसडीआर और रिजर्व ट्रांच के नाम से जानते हैं, इन कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा समझ लेते हैं क्योंकि ये UPSC के फेवरेट हैं या आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। देखिए एसडीआर है special drawing rights. Special drawing right जो है इंटरनेशनल रिजर्व असेट के रूप में आईएमएफ ने क्रिएट किया 1969 में। आईएमएफ ने इसको क्रिएट किया इंटरनल अकाउंटिंग पर्पज़ के लिए। तो ये एक तरह की आर्टिफिशियल करेंसी है जिसे आईएमएफ ने क्रिएट किया और यहाँ पे इन्होंने आईएमएफ वालों ने क्या किया, पांच करेंसी ले ली आपका US dollar, euro, Chinese yuan, Japanese yen, pound sterling, और हर करेंसी को एक पर्टिकुलर परसेंटेज यहाँ पे वेटेज दिया गया और इन पांचों करेंसी को मिला के आपका स्पेशल ड्राइंग राइट एसडीआर, ये आर्टिफिशियल करेंसी इन्होंने बना ली। तो ये कोई ऐसी करेंसी नहीं है या आईएमएफ पे क्लेम नहीं है, बस ये इन्होंने अपने इंटरनल अकाउंटिंग पर्पस के लिए बना रखा है और जो कंट्रीज़ हैं उनको थोड़ा सा यहाँ पे कुशन देने के लिए, हेल्प देने के पर्पस से भी यहाँ पे बना रखा है कि कम, जो भी कंट्री है, जैसे इंडिया के पास एसडीआर है तो इंडिया एस एसडीआर को आपका एक्सचेंज कर सकता है in return of these currencies. SDR के एवज में ये आपको करेंसीज मिल जाएंगी। तो ये तो हुआ एसडीआर। तो यहाँ पे लास्ट टाइम जो आ, हमने अभी न्यूज़ यहाँ पे देख रहे थे उसमें आ, वापस इस न्यूज़ पे आते हैं। ये जो है आईएमएफ ने असेट एलोकेशन किया था और इसके अंदर इंडिया को लगभग 17.86 बिलियन डॉलर के, लगभग 18 बिलियन डॉलर हो गया, इतने एसडीआर इंडिया को दिए गए थे। आईएमएफ ने ये एलोकेशन इसलिए किया था कि कोरोना की वजह से सभी कंट्रीज़ को थोड़ी सी यहाँ पे कुशन चाहिए, उनके Forex को थोड़ा मदद मिल जाए, उस पर्पज़ से सभी को सभी कंट्रीज़ को यहाँ पे एसडीआर दिए गए थे। तो इंडिया के Forex रिजर्व में एक ही दिन में ये 16 बिलियन डॉलर का जंप देखने को मिलता है। अब आप यहाँ पे कह सकते हो सर कंट्रीब्यूशन तो लगभग 18 बिलियन डॉलर का था, फिर इंक्रीज 16 बिलियन के आसपास ही क्यों है? क्योंकि यहाँ पे जो हमारे फॉरेन करेंसी असेट्स हैं उसके अंदर भी थोड़ा सा कम हुआ था, इसलिए ये कंपनसेट होकर फाइनली 16 बिलियन डॉलर पे आपका जाता है। अब इसी प्रोसेस में हम आगे बढ़ते हैं तो ये जो चार कंपोनेंट है, आई होप ये तीनों आपको समझ आ गए, और जो लास्ट टाइम इंक्रीज था वो भी आपका क्लियर हुआ है। अब हम आते हैं रिजर्व ट्रांच पे। रिजर्व ट्रांच क्या होता है? ये आ, जैसे जो भी कंट्रीज़ हैं उनको आईएमएफ के अंदर कुछ कॉन्ट्रीब्यूशन देना होता है जिसे हम कहते हैं कोटा, उनका ये कोटा फिक्स होता है। तो कोई भी कंट्री जितना कोटा दे रही है, मान लीजिए सौ रुपये का इन्होंने कंट्रीब्यूशन किया है, तो पहले तो ये ट्वेंटी फाइव परसेंट होता था कि आपके कोटा का ट्वेंटी फाइव परसेंट रिजर्व ट्रांच आपका होगा, आ, इतना ये जो इतना कंट्रीब्यूशन है आपके कोटा का, इतना कंट्रीब्यूशन एक पर्टिकुलर परसेंटेज जो है आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इतना हम लोन दे सकते हैं, उस तरीके से इसे समझना है। फॉर एग्जांपल जो रिजर्व ट्रेंच है, मान लीजिए कोई भी कंट्री अगर आईएमएफ के पास जाता है कि हमें पैसा चाहिए।
या फॉरेन करेंसी हमें इस तरह से चाहिए। तो आईएमएफ कहेगा कि अगर आपके रिजर्व ट्रांच में इतना पैसा है तो ये आप बिना किसी इंटरेस्ट के, बिना किसी कंडीशन के आप यहाँ पे ले लीजिए। So this is basically a kind of facility of first resort, जहाँ पे आपको बिना किसी कंडीशन के, बिना किसी आपको ब्याज के ये पैसा दे दिया जाएगा। और ये रिजर्व ट्रांच क्या होता है, आपका जो भी कोटा है उसका पर्टिकुलर परसेंटेज है जो रखा जाता है। इनिशियली 25% था। और एक और चीज़ मैं यहाँ पे बता दूँ, इसे रिजर्व ट्रांच पोजीशन आरटीपी कहा जाता है, या फिर कई जगह पे इसे गोल्ड ट्रांच भी लिखा जाएगा, क्योंकि 1978 से पहले 1978 से पहले ये जो रिजर्व ट्रांच थे ये गोल्ड के अंदर पेड किए जाते थे ना, गोल्ड में इनको पेमेंट होता था, इसलिए इसको गोल्ड ट्रांच भी कह देते हैं। इसी के ऊपर I S premiere last year question भी था, तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रख लीजिए। तो कुल मिला के चार ये कंपोनेंट है, फॉरेन करेंसी, गोल्ड, एसडीआर और रिजर्व ट्रांच। तो अभी एट प्रेजेंट आप देखते हैं जो आरबीआई का लेटेस्ट एस्टिमेट है, आज शाम को जो रिलीज हुआ है, आ, मतलब कल जो आपका रिलीज हुआ था रात को, यहाँ पे आपके जो फॉरेन करेंसी असेट्स हैं उनकी वैल्यू हमारे पास आ रही है 579 billion dollar, that is almost 90% of our foreign exchange reserve. फिर गोल्ड आपके रिजर्व आते हैं जो 38 बिलियन डॉलर पे सेकंड ये है, तो ये six something percentage is there. And apart from this you have special drawing rights, okay, और स्पेशल ड्राइंग राइट जो हैं ये आपका ऑलमोस्ट 90 बिलियन पे पहुंच गया। और उसमें सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन आपका किसका है, अभी जो लेटेस्ट आईएमएफ की तरफ से रिलीज किया गया है ऑलमोस्ट 18 बिलियन। तो पहले ये सबसे कम था एसडीआर, ठीक है, अभी सबसे कम आपका रिजर्व ट्रांच पोजीशन वाला चला गया जो कि ऑलमोस्ट 5 बिलियन डॉलर पे है। और Forex रिजर्व जो है इसका custodian RBI, reserve bank of India, जो कि इंडिया का सेंट्रल बैंक है, वो है। और ये क्यों यहाँ पे Forex को रखता है, इंपॉर्टेंस क्या है Forex का? Forex का इंपॉर्टेंस एक तो हमने ये देखा कि हमारी जो इंपोर्ट रिक्वायरमेंट है उसे हम आराम से पूरा कर सकते हैं, और दूसरा ये है कि जो स्टेबिलाईजेशन है, एक्सचेंज रेट का स्टेबिलाईजेशन है, उसमें भी हेल्प करेगा। फॉर एग्जांपल एक डॉलर के मुकाबले अगर हम बात करें लगभग 73-74 रुपीज़ के बराबर है। तो ये अगर हमारा रुपया डेप्रिशिएट होता है, मतलब रुपए की वैल्यू डॉलर के कंपैरिजन में कम होती जाती है, जैसे अस्सी रुपये पे पहुंच गई, तो आरबीआई चाहेगा कि ज़्यादा नीचे ना जाए क्योंकि मैक्रो इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा नहीं है। तो आरबीआई उस केस में एक्सचेंज रेट को स्टेबलाइज करेगा। तो उसके लिए मार्केट के अंदर डॉलर आपके इंजेक्ट किए जाएंगे ताकि डॉलर की डिमांड थोड़ी सी आपकी मॉडरेट होगी और रुपया थोड़ा स्ट्रॉन्ग स्ट्रांग होगा। इसी तरह से अगर एप्रिसिएशन होता है, मान लीजिए साठ रुपये पे पहुंच गया रुपया बढ़ता बढ़ता, तो उस केस में एक्सपोर्ट वाले जो हैं उनको थोड़ी दिक्कत होगी। तो बेसिकली ये जो मैनेजमेंट है एक्सचेंज रेट का, ये आरबीआई के द्वारा किया जाता है। और इस तरह का जो करेंसी रेजीम है जहाँ पे मेजोरिटी तो आपका क्या चलेगा, मार्केट के हिसाब से ही आपकी एक्सचेंज रेट डिसाइड होगी। अगर डॉलर का डिमांड ज़्यादा है, डॉलर मजबूत है, तो डॉलर आपका मजबूत होगा रुपए के कंपैरिजन में, तो उस उस हिसाब से आपकी एक्सचेंज रेट डिसाइड होगी। इसको हम कहते हैं जिस फ्लोटिंग करेंसी रेजिम, जिसमें केवल और केवल मार्केट के बेसिस पे एक्सचेंज रेट डिसाइड होती है, फ्लोटिंग एक्सचेंज रेजिम। और अगर आपने फिक्स कर दिया कि एक रुपया एक डॉलर जो है एक डॉलर पचास रुपये के बराबर होगा। आ, कोई मतलब कोई फ़र्क नहीं पड़ता मार्केट में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, आपने ये फिक्स कर दिया तो उस, उसे हम कहते हैं फिक्स्ड रेजीम, जो कि वहाँ पे जो भी बैंक है सरकार है वो फिक्स करती है। लेकिन इंडिया में ये दोनों ही फॉलो नहीं किया जाता है। इंडिया में जो आरबीआई फॉलो करता है that is managed currency regime, जिसमें क्या होगा मैक्सिमम टाइम मार्केट रेट पे ही चलेगा, लेकिन अगर आपको स्टेबिलिटी का फंक्शन देखना है, ये करेंसी का जो एक्सचेंज रेट उसे स्टेबलाइज करना है, तो फिर आरबीआई इंटरवीन करेगा, है ना। आरबीआई या जो सरकार है वो इंटरवीन यहाँ पे करती है और इस तरह से एक्सचेंज रेट को स्टेबलाइज किया जाता है, जिसे हम कहते हैं मैनेज्ड करेंसी रेजीम, जो कि इंडिया के अंदर फॉलो किया जा रहा है। इंक्रीज इंक्रीज होने के रीज़न हम अगर देखते हैं यहाँ पे, तो इंक्रीज होने के रीज़न यही है कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग फॉरेन इन्वेस्टमेंट इंडिया के अंदर रहा है पिछले काफ़ी टाइम से। अगर आप देखोगे स्ट्रॉन्ग फॉरेन इन्वेस्टमेंट है। इसके अलावा इंडिया का जो करेंस करंट अकाउंट जो डेफिसिट हमेशा रहा करता था, वो लास्ट ईयर आपका करंट अकाउंट सरप्लस रहा था। पिछले सत्रह सालों में पहली बार ऐसा हुआ कि हमने करंट अकाउंट सरप्लस देखा, तो हमारा जो पैसा बाहर जाता था डेफिसिट के रूप में वो थोड़ा सा कम हुआ, वो भी एक रीज़न रहा। बाकी मेजर जो रीज़न देखने को मिलेगा that is this foreign investment, जो इनफ्लो है इंडिया के अंदर, इन्वेस्टमेंट बहुत अच्छा हो रहा है, क्योंकि प्रॉस्पेक्ट, फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट बहुत अच्छे हैं इन्वेस्टर्स के लिए, इंडिया की इकोनॉमी के लिए भी प्रॉस्पेक्ट अच्छा है। अभी हमने देखा ट्वेंटी परसेंट की ग्रोथ ही ग्रोथ थी और इस बार भी हमारे एक्सपेक्टेशन अच्छे हैं। ओवरऑल अगर हम इंडिया का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व Forex को कंपैरिजन करते हैं तो ये आता है फोर्थ प्लेस पे, वर्ल्ड में फोर्थ नंबर पे हम यहाँ पे हैं। फर्स्ट पे आपका चाइना है, थ्री ट्रिलियन डॉलर से भी ऊपर है, जापान का one point three trillion dollar है और स्विट्जरलैंड का लगभग वन ट्रिलियन डॉलर है। इंडिया सिक्स फोर्टी टू पे आ गया है। बहुत कम टाइम में हमने बहुत तेज़ी से इंक्रीज किया है। हम ये चाह रहे हैं कि वन ट्रिलियन डॉलर तक हम पहुँच जाए और अगर इसी तेज़ी से इंक्रीज करते हैं तो डेफिनेटली वन ट्रिलियन डॉलर भी हम अचीव कर पाएंगे। That's all for today और PDF of the session will be available here. इसके अलावा आपको और बहुत सारे सेशंस फ्री होते हैं जिनके लिंक इस टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम this, Unacademy के साथ आप जुड़ सकते हैं अपनी प्रिपरेशन को और ज़्यादा इंटेंस और ज़्यादा फोकस करने के लिए। जीएस प्लस ऑप्शनल का जो कंप्लीट पैकेज है, प्रिपरेशन पैकेज, ये आपको फोर्टी नाइन थाउजेंड की फ़ीस के साथ आ जाता है। ये फ़ीस आपकी जल्दी ही बढ़ने वाली है, आ, तो आप जा सकते हैं। इसमें आपको टेस्ट सीरीज फ्री फ्री दी जा रही है और पूरा बुक बुक्स के फॉर्म में, फिजिकल बुक्स के फॉर्म में सारे नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। सब्सक्रिप्शन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग प्लान चूज कर सकते हैं। Put the code RBLIVE to get ten percent off and personalised guidance. Iconic के कुछ एडेड बेनिफिट हैं। आइकॉनिक का ये फीस स्ट्रक्चर है, इसके लिए भी आप जा सकते हो। अगर केवल ऑप्शनल का सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो ये इसके प्लान्स हैं, फीस स्ट्रक्चर है। पंद्रह सितंबर से आपके नए बैचेज स्टार्ट हैं, इनमें आप एनरोल कर सकते हो। इसके अलावा हर संडे आपका कॉम्बैट होता है, स्कॉलरशिप टेस्ट, इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। फ्री टेस्ट सीरीज का भी बेनिफिट ले सकते हैं। That's all for today. Don't forget to like, share and subscribe. All the best, have a great day.